जेडीयू की तरफ से इन दिनों पोल खोल अभियान चल रहा है। बीजेपी के खिलाफ कई मुद्दों पर पोल खोलने की तैयारी है और एक मुद्दा ये भी है कि बीजेपी ने जो अपने दफ्तर बनाए हैं, नए दफ्तर बनाए हैं, जो जमीन की खरीदगी की गई है उसमें सही तरीके से जमीन की खरीदगी नहीं की गई है, ब्लैक मनी का इस्तेमाल किया गया है। हमारे साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेता है nawal kishore yadav, उनसे जान लेते हैं। नवल किशोर जी, जेडीयू तो पोल खोल रही है,
कौन सी का पुल गिर गया उसका पोल खोल रही है, ये जो रोज बैंक लूटे जा रहे हैं उसका पोल खोल रही है, जो बेटियों पर महिलाओं पर अत्याचार हो रहे हैं उसका पोल खोल रहा है, जो प्रायः हर, हर दिन हत्याएं हो रही हैं उसका पोल खोल रहे हैं। कौन, कौन चीज के इनके पास पोल खोल रहे हैं कि फिर कहीं पलटी मारने वाले हैं उसका पोल खोलेंगे? क्या करेंगे कि lalu yadav को फिर जेल भेजवावेंगे सब मिलके, उसका पोल खोलेंगे? कौन चीज का पोल खोल रहे हैं ये हमको पता नहीं चल रहा है।
अच्छा, ये बताया जा रहा है कि आप लोगों ने जो पार्टी दफ्तर खोला, नया दफ्तर खोला, उसके लिए जो जमीन ली वो ब्लैक मनी के जरिए जमीन ली गई।
तो वो तो जब लिए थे तो हम लोगों के साथ ही थे नीतीश जी, उस दिन नहीं बुझा रहा था तो कार्रवाई क्यों नहीं करते कि ब्लैक मनी से लिए? तो काहे शेयरर थे का वो भी, गुड़ खा के गुलगुल्ला से परहेज। हमारा ही उंगली धर के उन्होंने यात्रा तय किया है और हमारे यहाँ एक एक विधायक, एक एक वर्कर साल में दो बार तीन बार हम लोग पैसा देते हैं, जिस पे नाम भी नहीं लिखते हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला करना जो विचारों से चलता है, व्यक्तिवादियों की संस्था नहीं है, परिवारवादियों की संस्था नहीं है, गाल बजाने वाले की संस्था नहीं है, सिर्फ सत्ता में बने रहने के लिए किसी दरवाजे पर जाके नतमस्तक होके उसके पांव पर सर रगड़ने वाली पार्टी नहीं है, ये विचारों की पार्टी है। इसलिए इन अपना पहले पोल बता दें, फिर दूसरा का पोल खोलेंगे।
ये जो पार्लियामेंट बुलाया गया है, पार्लियामेंट की जो बैठक बुलाई गई है, सत्र बुलाया गया है, विशेष सत्र, इसको लेकर के जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता है नीरज कुमार, उन्होंने संसदीय कार्य मंत्री को ढक्कन बता दिया। ये कहा कि उनको कुछ जानकारी ही नहीं है, वो ऐसे बुला लेते हैं मीटिंग, ट्विटर के जरिए ट्वीट किया और मीटिंग बुला ली। तो ऐसा कोई मतलब होता है क्या? सबसे पहले तो बताना चाहिए कि कब नोटिफिकेशन हुआ, कब उन्होंने, अ, मन-, अ, मंत्रिमंडल की बैठक बुलाई और कब इसका नोटिफिकेशन हुआ।
यहाँ हाउस शुरू nitish kumar करते हैं तो हम लोगों से ढोलक पीट के पूछने का आते हैं। अपनी सुधार संसार की सबसे बड़ी सेवा है। कुछ बोलने से पहले अपने आप को आकलन कर लेना चाहिए। दो दिन तीन दिन हाउस चलाते हैं, केप्ट के तरह हाउस को बना लिया है सिर्फ बिल पास करने का और सप्लीमेंट्री पास कराने का, विनियोग पास कराने का, नहीं बुझाता है।
इसलिए जो संस्थागत जो परंपरा है उसके अनुसार हो रहा है। अब इसमें दिक्कत क्या है? विशेष पार्लियामेंट को बुलाया गया लोकसभा को, तो इसमें दिक्कत क्या है? विशेष बुलाने का अधिकार है ही। बिहार में नहीं विशेष बुलाया गया था। जब झारखंड और बिहार का बंटवारा हुआ था तो रात भर हाउस चला था। उस समय नीरज जी तो मेंबर नहीं होंगे, मैं तो उस मनहूस रात का भी मेंबर हूं। तो इस तरह के होते हैं। सरकार कोई इंपावर्ड है और जो नेता है, सदन नेता, उसको पावर है कि वो राज्य हित में, देश हित में कभी भी सदन को आहूत कर सकते हैं।
nawal kishore yadav थे और इन्होंने साफ तौर पर कहा कि जेडीयू को आरोप लगाने से पहले खुद सोचना चाहिए, क्योंकि जेडीयू ज़्यादातर समय बीजेपी के साथ ही रही है और कई फैसले हुए हैं जब बीजेपी साथ में जेडीयू के थी, उस वक्त सवाल नहीं खड़े किए और अब सवाल खड़ा करने का कोई औचित्य नजर नहीं आता है। कैमरा पर्सन आनंद के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news पटना।